नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे University Update यूट्यूब चैनल में। और आज की जो वीडियो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट देने जा रहे हैं एमए हिंदी के लिए। तो आज चाहे आप JNU में एडमिशन लें, बीएचयू में एडमिशन लें, जामिया में, डीयू में, एमयू में, कहीं पे भी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट देना पड़ेगा। और उस एंट्रेंस को देने से पहले आप सभी को ये भी जानना जरूरी है कि आखिर उसका पेपर कैसा आता है। पेपर पैटर्न आप सभी को पता है कि 25 नंबर में हमारा जर्नल रहेगा, 75 नंबर में हमारा डोमेन सब्जेक्ट रहेगा, जिस सब्जेक्ट से हम फिल करेंगे। तो आज हम उसी पूरे पेपर को समझेंगे। ये लास्ट ईयर का पेपर है एमए हिंदी वाले स्टूडेंट्स के लिए। जो भी एमए हिंदी की तैयारी कर रहा है चैनल पे स्टूडेंट, उन सभी को मैं बताना चाहता हूँ, हमारे चैनल पर आप सभी को 131 वीडियोस की प्लेलिस्ट मिल जाएगी जहाँ पर हमने मॉक टेस्ट कराए हुए हैं। अगर आपने अभी तक उन मॉक टेस्ट को नहीं किया तो ज़रूर से ज़रूर उन मॉक टेस्ट को कर लीजिए, आप सभी के सीयूसेट पीजी के अंदर बहुत ज़्यादा मददगार होंगे वो। तो आज हम समझेंगे कि सीयूसेट पीजी का कैसे पेपर आता है, इसके अंदर कैसे सीरियल दिया होता है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, किस प्रकार से लेवल होता है, वो सारा समझेंगे। जनरल पेपर किस लेवल से पूछा जाता है और जो हमारा डोमेन होता है, डोमेन में कहाँ कहाँ से कितने कितने क्वेश्चन आते हैं, क्या लेवल होता है, ज़्यादा लेवल की पढ़ाई करनी चाहिए हमको, कि लेवल नीचे रखना चाहिए कि हाँ मीडियम लेवल का आना चाहिए, कैसे कैसे पूरा पेपर होता है उसको आज हम समझेंगे इस वीडियो में। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को प्लीज़ से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको सीयूसेट की आने वाली जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट होती है टाइम टू टाइम मिलती रहती है। तो समझते हैं हम पहले पेपर क्या है ये। तो ये जो पेपर है आपका एनटीए द्वारा पेपर कराया जाता है, स्लॉट सेकंड मतलब इवनिंग में आपका पेपर होता है। फिर क्या है हमारा सब्जेक्ट का कोड दिया होता है, समझ गए, सब्जेक्ट का कोड होगा। और ये एग्ज़ाम आपका 5 सितंबर 2022 को हुआ था। फिर जब हम इसको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन पर करते हैं तो देखिए यहाँ सबसे पहले क्या है, इंग्लिश हिंदी दोनों में इसके अंदर आपको दिया हुआ है। तो ये जर्नल पार्ट है, जर्नल पार्ट के क्वेश्चन आ रहे हैं। ये देखिए जर्नल पार्ट का क्वेश्चन है, नॉर्मली क्वेश्चन, ज़्यादा इतना हाई फाई क्वेश्चन नहीं है। हिंदी व्याकरण पढ़ी होगी अगर आपने तो इन क्वेश्चनों को अच्छे से कर लोगे। अगर हिंदी व्याकरण करनी है, मैं आपको ये भी बता देता हूँ, देखिए हिंदी जिस बच्चे को करनी है जनरल पार्ट के लिए, वो आदित्य पब्लिकेशन की बुक ले सकता है, उसके अंदर प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं और अच्छे से इन क्वेश्चनों को आप कर सकते हैं। देखिए नॉर्मल क्वेश्चन आ रहे हैं, कोई ज़्यादा हाई फाई क्वेश्चन नहीं है, तो अच्छे क्वेश्चन है। अगर आप, मैं इसका ये बता सकता हूँ, अगर इस पार, इस जैसे इस पेपर को मैं देख रहा हूँ, जैसे अभी तक दो क्वेश्चन देखे मुझे एकदम पूरे ठीक लगे, और अगर इस प्रकार से पैटर्न रहता है तो हाई कट ऑफ तो ऑब्वियसली जाएगी ही। और क्योंकि JNU में एडमिशन ले रहे हैं तो काफ़ी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, बढ़िया से तैयारी कर रहे हैं, तो काफ़ी नॉर्मल क्वेश्चन है अभी तक।
ये आपका कथन अभिकथन है, ये अभिकथन का कारण से पूछा जाता है। इनको आपको कथन पढ़ना होता है जो अभिकथन दिया हुआ है, जैसे कि ये दिया हुआ है और उसके जो नीचे है इसको आपको मिलान करना होता है कि आखिर क्या बात इसमें बोली गई है, ठीक है कि नहीं है, और उसके हिसाब से आपको चार ऑप्शनों में से दिया होता है। क्वेश्चन आईडी दी होती है। देखिए दुरात्मा का संधि विच्छेद करना है, बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन है, ज़्यादा हाई फाई क्वेश्चन है कि बहुत ही मतलब तैयारी करनी है, बहुत ज़्यादा वो है, कुछ नहीं है, सब नॉर्मल क्वेश्चन है। देखते जाओ क्वेश्चन पेपर के जो क्वेश्चन आ रहे हैं उन क्वेश्चनों को भी देखो कि आखिर कितने आप कर पा रहे हो, कितने नहीं कर पा रहे हो, समझ गए। पूरा पेपर कर लो। आज ये थोड़ी ज़्यादा मिनट की थोड़ी क्लास रहेगी, ये थोड़ा सा पेपर पैटर्न को हम पूरा समझ लेंगे। सभी क्वेश्चन मैं बारी बारी से आपकी स्क्रीन पे लगा दूंगा। इसमें मिलान करना है, देखिए मिलान करना है, मिलान करने में सिंपली आपको करना क्या होता है, इन चार हैं, अब इन चारों में से अगर आपको दो के भी मतलब पता है तो दो के ऑप्शन आप इसमें मिला सकते हो, मिलाने के बाद आपका ठीक हो जाएगा, समझ गए। इनमें कम से कम दो तक के तो आपको पता ही होने चाहिए, दो के पता होंगे, दो के नहीं भी पता होंगे तो ऑप्शन में मिला के आप कर सकोगे, पचास परसेंट चांस है। देखिए पर्यायवाची शब्द दिया है। आदित्य पब्लिकेशन अगर आप पढ़ रहे हो, आदित्य पब्लिकेशन से अगर आप पढ़ोगे तो इन क्वेश्चनों को आसान से कर लोगे, समझ गए। ये जो जितने भी क्वेश्चन आ रहे हैं सारे प्रीवियस ईयर के हैं, ज़्यादा कोई हाई फाई नहीं है। एडमिशन पेपर होता है, कोई आपको नौकरी तो देंगे नहीं, हाई फाई पेपर इतना बनाने से कोई फ़ायदा नहीं है। एडमिशन पेपर है तो एडमिशन के हिसाब से क्वेश्चन पेपर बनाए जाते हैं। यहाँ थोड़ी बुकें दी हुई हैं, तो इन बुकों को आप देखिए, इसमें गोदान हो गई प्रेमचंद की, तो आपको ना इसमें दो तीन बुकें आपको अगर आपको पता है, देखिए ये बुकें जो हैं ये हाल ही में चली होंगी 2022 के सीज़न में। तो 2022 में जो जो जैसा आप 2023 लग रहा है इस समय जो जो बुकें लॉन्च हुई हैं तेईस के अंदर, तो तेईस की जो बुकें हैं सारी जो जो भी इंपॉर्टेंट हों उन बुकों को सारे नोट कर लो, इंपॉर्टेंट बुक जो होंगी उनमें से ही क्वेश्चन आएगा। अगर बुक का क्वेश्चन पढ़ना चाहते हो तो बुक का ऐसे कर सकते हो। ये देखो ये आ गया जनरल पार्ट का क्वेश्चन। अभी ये तक हमने देखा भी हिंदी के हमको कम से कम पाँच से छः क्वेश्चन मिले थे, है ना, पाँच से छः क्वेश्चन मिले थे। अब यहाँ से क्या जनरल पार्ट शुरू हो गया है। तो जनरल पार्ट ये जैसे क्वेश्चन है कि इनमें से किस देश ने वर्ष 2022 में महिला हॉकी एशिया कप के अंदर जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता था, तो उसके क्रम में भारतीय टीम का कौन किसने मतलब कौन हारा। तो इसमें देखो ये सब क्वेश्चन क्या हैं, ये आप खेल वाले जो खेल वाले क्वेश्चन होते हैं उनके ये नॉर्मल नॉर्मल क्वेश्चन है, मतलब ज़्यादा डीपली भी नहीं है। अगर आपने खेल खेल जगत के बारे में अच्छे से पढ़ रखा है, जो जो इसके अंदर इंपॉर्टेंट है उनमें से क्वेश्चन आया है। थोड़ा सा खेल वाले स्टैटिक पार्ट जो है उसको भी थोड़ा समझ लेना अगर पढ़ के जाना, जनरल पेपर में आपको बहुत मदद करेगा। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, इसमें थोड़ा सा ये थोड़ा क्वेश्चन है, इसके अंदर अगर आपको हल्का सा अगर आप पढ़े होंगे तो सही रहेगा, बाकी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी।
अगर इस प्रकार से पेपर बनेगा तो मैं कह सकता हूँ कि हाँ पेपर की कट ऑफ हाई जाने वाली है, पूरा चांस है। वो डिपेंड करता है कि कौन बच्चा कितना पेपर अटैम्प्ट कर रहा है। अभी हमने जनरल पार्ट खोला है तो जनरल पार्ट में हमको ऐसे ऐसे क्वेश्चन देखने को मिले हैं तो मतलब अधिकतर बच्चे कर सकेंगे। हाँ, ये थोड़ा क्वेश्चन आ जाता है, इसके अंदर थोड़ा बच्चा थोड़ा टाइम लगेगा और काफ़ी क्वेश्चन ये थोड़ा सा हार्ड कह सकते हैं, हल्का सा मतलब मॉडरेट में रखेंगे, हार्ड में भी नहीं। ये आ गया रीजनिंग का क्वेश्चन, समझ गए, ये रीजनिंग का आएगा। और रीजनिंग के क्वेश्चन क्या है, रीजनिंग को मतलब ये सब रीजनिंग मैथ इन सबों का जो सिलेबस है काफ़ी बहुत बड़ा है, तो इनको मतलब चार पाँच दिन में, दस दिन में, महीने भर में कंप्लीट नहीं होगा। हाँ, इसके लिए आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर के पेपर उठा लो, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, तो वहाँ से थोड़ा बहुत समझ सक-, समझ सकोगे। ये जो पेपर है इस पेपर को देखते जाओ कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, रीजनिंग में कैसे आए, स्टैटिक पास का मैं स्टैटिक जो पार्ट आया उसको मैंने बता दिया कैसे कैसे है, हिंदी का मैंने बता दिया, रीजनिंग का बता दिया। ये भी आप कर सकोगे, इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये भी ज़्यादा हार्ड नहीं है, ये हो जाएगा अगर आप थोड़ा बहुत पढ़ रहे हो, रीजनिंग वीजनिंग कर रहे हो तो क्वेश्चन ये ईजिली हो जाएगा। और इसमें गलत बताना है, देख लो कैसे कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। हाँ, तो मैथ भी ज़्यादा मतलब हार्ड नहीं है, मैथ भी मतलब आप कह सकते हो कि जिसने थोड़ी बहुत मैथ लगाई हुई है, मैथ या पहले करी हुई है, तो जनरल पार्ट देखिए मैं बता दूं, जनरल पार्ट यहाँ पे ज़्यादा हार्ड नहीं आया है। जनरल पार्ट पिछले साल के पेपर में इतना हार्ड नहीं बनाया इन्होंने, जनरल पार्ट के भी क्वेश्चन ठीक ठाक हैं। अब हमको देखना क्या है, हमको डोमेन पेपर अपना देखना है कि डोमेन पेपर में आखिर कैसे इन्होंने क्वेश्चन बनाए हैं। कुछ कुछ एक हार्ड हार्ड है, मतलब कुछ एक मॉडरेट रखे हैं, बाकी सारे ठीक ही शब्द हैं, तो ठीक ही क्वेश्चन आए, ज़्यादा हार्ड वर्ड नहीं है। एक आधे तो हार्ड रहते ही हैं, अगर देखो सब बच्चे बराबर ही कर जाएंगे तो फिर तो कोई बात नहीं, पर उनको में से दस में से भी अगर अच्छा निकालना है तो एक आधा क्वेश्चन तो हार्ड रखना ही पड़ेगा। ये देखो मुझे लग रहा है ये अपना अपने डोमेन सब्जेक्ट का सब्जेक्ट डोमेन सब्जेक्ट का क्वेश्चन है, तो ये भी सही है, ज़्यादा बिल्कुल ठीक है क्वेश्चन। हाँ तो यार देखो नॉर्मल क्वेश्चन है। और ये मैं क्वेश्चन मैं बता दूँ, जो भी एम ए हिंदी का समय वीडियो देख रहा है स्टूडेंट, मैं बता दूँ ये सारे के सारे पेपर, ये जो भी क्वेश्चन इसमें आ रहे हैं एक सौ इकतीस वीडियो में जिसने करी होगी ना वीडियो, ये खुद क्वेश्चन अपने आप बता देगा कि हाँ आए हैं ये नहीं आए हैं, समझ गए। सारे के सारे प्रीवियस ईयर हैं, सारे के सारे प्रीवियस ईयर, बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं है। डोमेन का भी पिछहत्तर में से पिछहत्तर मार देगा बंदा, मैं इतनी गारंटेड बता रहा हूँ, अगर वो उन इकतीस वीडियो की पूरी प्लेलिस्ट देख लेगा, क्योंकि उसमें मैंने U G C NET, T G T, P G T, J R F, इन सभी के क्वेश्चन कंप्लीट कराए हुए हैं, समझ गए, दस दस पंद्रह पंद्रह साल के, तो चार से पाँच हज़ार क्वेश्चन होते हैं, सारे क्वेश्चन नॉर्मल हैं, इतने ज़्यादा हार्ड नहीं, जिसने नॉर्मल पढ़ रखा है ना तो अच्छे से निकाल जाएगा एग्जाम। देखते जाओ, क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन देखते हो, हल्का सा मैं स्क्रीन पे करूँगा, वीडियो को पॉज करना और क्वेश्चन को देखना, क्वेश्चन को करना।
यार ये क्वेश्चन जब तक कैसे हैं, ये सारे क्वेश्चन दिल्ली विश्वविद्यालय के एंट्रेंस एग्जाम के ऊपर हैं। जैसे दिल्ली विश्वविद्यालय का एंट्रेंस एग्जाम आता है बिल्कुल उसी के हिसाब से क्वेश्चन है सारे ये। और मैंने पहले भी बताया था, जो पेपर पहली बार डिसाइड होता है, जो पेपर पहली बार बनता है वो हार्ड नहीं बनता, नॉर्मल बनता है। तो ये सीयूसेट पीजी का जो पेपर हुआ था फर्स्ट ईयर से, मतलब पहले से शुरू हुआ है पिछले साल से, तो पेपर बहुत आसान आया है। अब इस बार देखो क्या पैटर्न चेंज हो जाए, कुछ कहा नहीं सकता क्योंकि ये दूसरी बार हो रहा है। सौ क्वेश्चन मैं पूरे करा दूंगा, समझ गए, इस वीडियो में पूरे सौ क्वेश्चन करा दूंगा। चवालीस क्वेश्चन हो चुके हैं। और जो सा क्वेश्चन आपको देखना हो तो वीडियो को पॉज करना और वीडियो को पॉज करके उस क्वेश्चन को देख लो। सौ क्वेश्चन है, सौ क्वेश्चन को लगा लो पूरे कि कितना आपका बन रहा है। ये सारे डोमेन के क्वेश्चन हैं, सारे डोमेन के हैं। मैथ भी ज़्यादा नहीं थी, तीन से चार, तीन चार क्वेश्चन थे मैथ के भी, और के जी के के भी दो तीन क्वेश्चन डाले थे उन्होंने, मैथ के भी दो तीन क्वेश्चन थे, रीजनिंग के भी, हिंदी के भी, तो ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं थे कहीं से। ये सारे हमारे बहुत ही मतलब कह सकते हैं यार अपना जो है डोमेन का पेपर है। ये देखो क्या क्वेश्चन आया चौदह सितंबर, ये क्या है, मतलब नॉर्मली क्वेश्चन है यार, ज़्यादा मतलब हार्ड नहीं कह सकते। बहुत अच्छे क्वेश्चन है। देखिए मैं बता दूं, जो भी मतलब पेपर देख रहा है इस समय, जो भी वीडियो देख रहा है या मैं हिंदी के लास्ट क्वेश्चन के लिए, आप हमारे चैनल पर जा सकते हैं। प्लेलिस्ट में एक सौ इकतीस नंबर, एक सौ इकतीस क्वेश्चंस की आपको एक सौ इकतीस वीडियोस की एक प्लेलिस्ट मिलेगी। उन प्लेलिस्ट को पूरा कंप्लीट कर लो, ये सभी अपना कंप्लीट हो जाएगा। ये एक दो क्वेश्चन जो भी ऊपर आए हैं सारे व्याकरण के हैं। हाँ, इसमें थोड़ा सा थोड़ा टाइम लगेगा उसको थोड़ा समझने में भी, और अधिकतर ये क्वेश्चन जो है ठीक भी हो जाते हैं, गलत भी हो जाते हैं, क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, जिनका अभिकथन और कारण दिया हुआ है, इसमें बच्चा कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये ठीक लग रहा है हमको, ये गलत लग रहा है, समझ गए। तो सत्तर क्वेश्चन मैंने यहाँ पे आपके कंप्लीट करा दिए हैं। हाँ, ये थोड़े क्वेश्चन, हाँ अब मैं बता दूँ, देखो इन क्वेश्चनों के लिए एक सौ इकतीस जो वीडियो है ना, उसी के अंदर मैंने कथन, कथन अभिकथन वाले जो क्वेश्चन होते हैं, स्थापना कथन वाले, उनके मैंने क्वेश्चन कराए हुए हैं। और इन क्वेश्चनों को करने के लिए सबसे आसान ट्रिक मैं बता दूँ आप सभी को, आप सभी नेट के पेपर उठा लो। नेट के पेपर जो न्यू वाले हैं, जो नए नए सब्जेक्ट के हैं, जो न्यू न्यू हैं, जो भी अभी आले हैं, उन क्वेश्चनों को करो। उन क्वेश्चनों से इन क्वेश्चनों करने की बहुत अच्छे मतलब तुमको पता चल जाएगा कि हाँ कैसे पेपर करना है। ये सारे क्वेश्चन वही हैं, नेट वाले क्वेश्चन हैं, समझ लो उनको। ये सारे नेट वाले हैं, सारे नेट वाले। इन इनके लिए मैंने जब लास्ट ईयर हुआ था JNU, तो जब JNU का एंट्रेंस एग्जाम हुआ था स्पेशली, तो उसके लिए मैंने चार पाँच छः सात चार पाँच छः क्लासेस कराई थी इसके रिगार्डिंग, ऐसे ऐसे क्वेश्चनों को करने के लिए। तो उन वीडियो को देख लो जाके, वहाँ थोड़ा समझ जाओगे। वो सारे JNU के, मैंने JNU की प्रिपरेशन के लिए नेट के ही पेपर कराए थे।
ये सारे वही हैं, सब वही हैं। हाँ इसमें क्वेश्चन हाँ थोड़े ठीक ठाक हैं, मैं बता दूँ कम से कम अपने को यहाँ पर दस दस क्वेश्चन मतलब सात आठ क्वेश्चन हमको मिल गए ये वाले। इन क्वेश्चनों को अच्छे से निपटाने के लिए मैं बता दूँ, लास्ट ईयर के पेपर उठाओ, नेट के उठाना चाहते हो नेट का उठा लो, या तो चैनल पे आपको मिल जाएंगे मेरे जो प्लेलिस्ट है एक सौ इकतीस वीडियोज़ वाली, उसके अंदर ही, समझिए उसका नाम है एम ए हिंदी मॉक टेस्ट, समझिए उसमें ये सारे क्वेश्चन मैंने कराए चार से छः सात वीडियोज़ में कंप्लीट है, तो उनको कर लो बढ़िया से। इसमें थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा, इसमें हल्का सा मतलब दिमाग लगने वाला है, समझे, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा। हाँ आपको जो भी मतलब रचना याद करते हो, जो भी कहानी याद करते हो, उन कहानी को किसने दिया है, किसकी कहानी है, मतलब किसने कहा, किसने लिखी है ये, वो प्लस में किस सन की है, सन को अरेंज करना आना चाहिए। ये क्वेश्चन जो बनते हैं अरेंजिंग वाले, ये सारे नेट के क्वेश्चन होते हैं। नेट में ऐसे पूछे जाते हैं कि इनको सभी को क्रम क्रम अनुसार लगाइए, सीरियल अनुसार लगाइए, तो सारे वो उनके क्वेश्चन आ रहे हैं ये। तो मैं बता दूँ ऐसे ऐसे पेपर बनाए ये, सभी हार्ड नहीं कह सकते, सभी आसान भी नहीं कह सकते, समझ मैं इतना बता दूँ, मतलब पेपर मॉडरेट है, इतना है। ये तो दोबारा से वही क्वेश्चन आने शुरू हो गए हैं यार, काफ़ी मतलब क्वेश्चन है इस बार, ठीक है। हाँ तो काफ़ी क्वेश्चन है, इन क्वेश्चनों को करने के लिए वो वीडियो ज़रूर देखना, कंफर्म कर रहा हूँ कंफर्म, बिल्कुल बिल्कुल यार, काफ़ी मतलब क्वेश्चन है, कम से कम दस से पंद्रह क्वेश्चन ऐसे निकल गए हैं। और जब तक इन क्वेश्चनों को, अगर इन क्वेश्चनों को अच्छे से करना है तो इनके लिए ज़्यादा ज़्यादा जिसने लिटरेचर पढ़ी होगी अच्छे से, जो ऑब्जेक्टिव लगाएगा, ज़्यादा जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करेंगे तो वो केवल ऑब्जेक्टिव कर पाएंगे, पर जब इन क्वेश्चनों को करोगे तो इन क्वेश्चनों के लिए आपने लिटरेचर ज़्यादा ज़्यादा जिसने पढ़ी होगी, साहित्य जिसने ज़्यादा ज़्यादा पढ़ा होगा, डीपली पढ़ा होगा, उन क्वेश्चनों को अच्छा अच्छे से कर जाएगा वो। तो नब्बे यहाँ क्वेश्चन कंप्लीट हो रहे हैं और देखते जाओ जैसे जैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। और ये क्वेश्चन थोड़ा मैं बताऊं, जो इसका पेपर पैटर्न बनाया है इसमें कम से कम बीस से पच्चीस क्वेश्चन आपके नेट के सिलेबस के ऊपर हैं। तो नेट के सिलेबस के मतलब जैसे नेट का पैटर्न रहता है वैसे बनाया है, जैसे अभी कथन कारण वाले क्वेश्चन आ गए वो सारे नेट के ऊपर होते हैं। ऐसे जो क्वेश्चन इन्होंने बनाया है ये सीरियल वाइज लगाने के लिए, ये भी नेट वाले होते हैं। तो मतलब इन क्वेश्चनों करने के लिए मैं सिंपली ये बता रहा हूँ आपको, जो भी याद कर रहे हो, जो भी बुक से पढ़ रहे हो, नया मटेरियल कुछ उठाना मत, जो आपके पास मटेरियल जो भी बुक है उसको रिवीजन करो एकदम बढ़िया से, मल्टीपल टाइम रिवीजन करो। रिवीजन करने के साथ साथ जो भी कहानी उपन्यास है, रचना है, उनके डेट याद रखो। डेट याद करना ज़रूरी है। डेट याद नहीं करोगे तो याद तो रहेगा कि हाँ यार ये एन की है, पर कब लिखी थी ये भूल जाओगे, तो फिर दिक्कत हो जाएगी इन क्वेश्चनों को करने में, समझ गए। ऐसे तो मतलब अभी तैयारी इस हिसाब से करोगे तो जब नेट का एग्ज़ाम दोगे तो नेट में यही पैटर्न पैटर्न बन के आता है, तो आपको आसानी रहेगी कि हाँ इसमें कब क्या था, इसमें कौन सी थी, सीरियल लगाने में आपको आसानी रहेगी।
तो यार काफ़ी मतलब क्वेश्चन वैसे ही है, तो कह सकते हैं कि हाँ मतलब फिफ्टी फिफ्टी तो रेंज रहेगी, हार्ड की भी और आसान की भी। अब जिन क्वेश्चनों को बच्चे ने पढ़ा तो है, पढ़िए पढ़ी है सारी, पढ़ने के बाद जब उसको बोल दे कि भैया इसमें से सही सही बताओ या गलत गलत बताओ या इसका अरेंज करो, तो वहाँ दिक्कत कर जाएगा। समझ गए, सारे क्वेश्चन हैं, उनको देखते जाइए। और अगर आपका कोई और पेपर है, जैसे कि कोई स्टूडेंट और दूसरा आया इस वीडियो पे देखने के लिए, तो अगर आपने और कोई भी डोमेन सब्जेक्ट भर रखा है तो उसकी मुझे कमेंट बॉक्स में बता दिए, उसके लिए भी मैं लास्ट जो नेक्स्ट वीडियो में उसका भी पेपर मैं करा दूंगा, कैसे क्या पेपर आने वाला है समझा दूंगा। एम ए हिंदी वाले स्टूडेंट हमारे चैनल पर थोड़े ज़्यादा हैं, तो मैंने एम ए हिंदी से ही शुरुआत करी कि एम ए हिंदी का ही पेपर बनाया जाए, दिखाया जाए कि कैसे पेपर आया है लास्ट ईयर का। तो संतानवे यहाँ पे क्वेश्चन हो चुके हैं, तीन क्वेश्चन यहाँ पे मात्र और रहेंगे। तो थोड़ा डीपली पढ़ना, जो भी पढ़ोगे मतलब डीपली हल्का सा पढ़ना, और ज़्यादा ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के भी लगाने की पूरी प्रैक्टिस करना, क्योंकि क्वेश्चन बच्चे नहीं लगा पाते, पढ़ते तो पूरा जाते हैं, पर जब तक क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं होती है तो वहाँ दिक्कत हो जाती है। तो प्रैक्टिस पूरी अच्छे से करके जाना। तो यहाँ देखो आपके पूरे के पूरे सौ क्वेश्चन हो गए हैं ना। तो देखो यहाँ पूरे आपके सौ क्वेश्चन मैंने करा दिए हैं, और ये सभी सौ क्वेश्चन जो हैं देख लिया आपने कैसे क्या हैं। और मैं इनको बता दूँ, ये सारे क्वेश्चन अधिकतर तो देखो मैं बता दूँ ये सारे के सारे मॉक टेस्ट के क्वेश्चन हैं, जितने भी हैं सारे मॉक टेस्ट के। मॉक टेस्ट के इसलिए क्योंकि मेरे मॉक टेस्ट नहीं, मैं अपने खुद के मॉक टेस्ट नहीं कहता, पर ये जितने भी ना सारे लास्ट ईयर के पेपर में से ही हैं क्वेश्चन, समझिए। और उन्हीं क्वेश्चनों को मैं कराता हूँ अपने चैनल पर जो आने वाले हैं, जो आने ही पॉसिबिलिटी है कि हाँ इनको यही क्वेश्चन देखने को ज़्यादा मिलेगा, तो उस हिसाब से बच्चों को ज़्यादा सिलेक्शन होता है, क्योंकि जो बच्चे पेपर करते हैं तो उनको पता है कि हाँ यार मतलब क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, समझिए। तो इस हिसाब से मैं भी बता रहा हूँ। थोड़ा देखिए पेपर जो है मतलब कह सकते हैं हाँ थोड़ा सा जो हम डोमेन का सब्जेक्ट देखें तो डोमेन में काफ़ी बच्चे अगर जो डीपली अच्छे से तैयारी करके जाएगा, जैसे JNU की जो तैयारी कर रहा है तो उसको डीपली पढ़ना ज़रूरी है, लिटरेचर थोड़ा पढ़ना ज़रूरी है, तो इन क्वेश्चनों को कर लेगा वो। पर अगर आप ऊपर थोड़ा सा तैयारी कर रहे हैं तो जो नीचे क्वेश्चन अभी आपने देखे सीरियल वाइज वाले, ए बी सी डी लगाओ या क्रम में लगाओ या कौन सा गलत है कौन सा सही है, तो उनमें दिक्कत आ जाएगी। जो अभी कथन कारण वाले आगे क्वेश्चन, उसके लिए लिटरेचर जितने ज़्यादा जितने ज़्यादा साहित्य पढ़ोगे, लिटरेचर जिसने ज़्यादा पढ़ी होगी, उन क्वेश्चनों को आसानी से कर लेगा वो। पर ऑब्जेक्टिव के जब माइंड में जैसा ऑब्जेक्टिव माइंड बना रहेगा तो फिर ऑब्जेक्टिव में दिक्कत आ जाती है, समझ गए। तो हिसाब से तैयारी करिए और लिटरेचर पढ़िए दबा के, अपना लिटरेचर अच्छे से होनी चाहिए, लिटरेचर को पढ़ना बढ़िया से, जो भी बुक याद कर रहे हो, जो भी मतलब कहानी उपन्यास आत्मकथा याद कर रहे हो, जो भी जिसकी याद कर रहे हो, तो उसको सीरियल में ज़रूर याद रखना। ये तो पता है कि हाँ ये किसकी है, पर कौन से सन में आई है ये भी ज़रूर याद रखना। अगर उसमें कोई पुरस्कार दिया गया है तो पुरस्कार जिस जिस भी बुक को, जिस भी कहानी को, जिस भी आत्मकथा को, जिस भी उपन्यास को कोई अगर पुरस्कार मिल जाता है तो वो इंपॉर्टेंट हो जाती है, उसको अंडरलाइन कर लो, क्योंकि वो एग्ज़ाम में ज़रूर से ज़रूर देखने को मिलेगी। समझ गए? ये सभी बातें हैं आप सभी को जाननी थी। मैंने जो भी एम ए हिंदी के पेपर में इन्फॉर्मेशन थी दे दी है। बाकी कोई अगर डाउट आपका रह रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, नेक्स्ट वीडियो में उसको भी बताया जाएगा। फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।